गाइस, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक की हम लोग चर्चा करेंगे। पंजाब पुलिस चाहती है कि guru nanak dev ji की बर्थ एनिवर्सरी जो है वो वर्ल्ड pedestrian डे के तौर पर डिक्लेयर की जाए। अभी रिसेंटली पंजाब पुलिस ने सिख धर्म के संस्थापक guru nanak dev ji की जयंती, जिसे हम लोग गुरु पर्व के नाम से जानते हैं, इसको विश्व पदयात्री दिवस यानी कि वर्ल्ड pedestrian डे के रूप में घोषित किए जाने का प्रस्ताव दिया है। देखिए, पंजाब पुलिस का ये प्रपोजल है, प्रस्ताव है, और मैंने आपको हमेशा बताया कि प्रस्ताव examination के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता, बट ये पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। तो डिटेल में हम लोग इसके बारे में चर्चा करते हैं। और बताया जा रहा है कि इस संबंध में बहुत ही जल्दी एक रिटन प्रपोजल जो है वो पंजाब पुलिस भेजेगी Union Ministry of Road Transport and Highways को, राइट, कि वर्ल्ड pedestrian डे जो है वो डिक्लेयर किया जाए, अ, guru nanak जी की बर्थ एनिवर्सरी को, राइट। और इस साल नाइनटीन्थ नवंबर को guru nanak जी की पांच सौ बावनवीं, फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी सेकेंड जयंती मनाई जाएगी। देखिए गाइस, guru nanak dev ji को विश्व का सर्वाधिक सबसे स्मरणीय और श्रद्धेय पदयात्री क्यों माना जाता है? तो क्यों guru nanak dev ji को कंसिडर किया जाता है वर्ल्ड का मोस्ट नोटेबल और रिवर्ड pedestrian, राइट? तो पदयात्री क्यों बोलते हैं कि दुनिया के सबसे प्रमुख पदयात्री के तौर पर हमें guru nanak जी देखने को मिलते हैं? क्यों? The reason being is fifteenth और सिक्सटीन सेंचुरी का वो टाइम था। क्या उस सेंचुरी पे गाड़ियां वगैरह हुआ करती थी? क्या नहीं हुआ करती थी। उस दौरान guru nanak dev ji ने काफी दूर दराज के स्थानों की यात्रा की थी। उस समय गाड़ी की कोई भी फैसिलिटीज वगैरह नहीं हुआ करती थी, ट्रांसपोर्टेशन नहीं हुआ करता था। ज्यादातर लोग वगैरह जो थे वो घोड़ों, खच्चर, ऊंट, बैलगाड़ी से ही यात्रा किया करते थे या फिर नाव वगैरह के थ्रू यात्रा किया करते थे। और माना जाता है कि guru nanak dev ji ने अपने शिष्य और साथी भाई मर्दाना के साथ अपनी ज्यादातर यात्राएं जो है वो पैदल ही पूरी की थी। तो इसलिए इन्हें स्मरणीय और श्रद्धेय पदयात्री माना जाता है। तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और गाइस, guru nanak जी द्वारा भ्रमण किए गए कौन से कौन से स्थान है, कौन सी कौन सी प्लेसेस में इनके द्वारा विजिट किया गया था? तो मक्का से हरिद्वार तक, सिलहट से कैलाश पर्वत तक, एंड guru nanak जी ने अपनी यात्रा के दौरान हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित सैकड़ों अंतर धार्मिक स्थलों का भी भ्रमण किया था। अलग-अलग रिलीजियस या इंटरफेथ साइट पर ये गए थे भारी मात्रा में, राइट, और यहां पर इन्होंने विजिट किया था और इनकी विजिट को उदासीस कहा जाता है। क्वेश्चन आएगा उदासी क्या है? तो उदासी guru nanak dev ji की जो यात्रा है, अलग-अलग जो प्लेसेस पर जो विजिट है, उसको उदासी कहा जाता है। Point to be noted. और गाइज, इनके द्वारा विजिट कई की गई कुछ जो साइट्स हम लोग को देखने को मिलती है, वहां पर आज की डेट में गुरुद्वारे बना दिए गए हैं।
एंड बाद के समय पर लेटर इनकी जितनी भी यात्राएं थी, ट्रैवल्स जो भी इन्होंने जहां जहां पर किया था, तो उसको डॉक्यूमेंट कर दिया, यानी कि उसके बारे में जो है वो लिख दिया एक ग्रंथ में, राइट, जिसका नाम है जन्म सखीस। तो जन्म सखी आप थोड़ा सा ध्यान में रखना कि जन्म सखी जो है ये ऐसा ग्रंथ हम लोग को देखने को मिलता है जि-, जिसमें guru nanak dev ji की जो यात्राएं हैं, जो प्लेसेस जहां जहां पर उन्होंने विजिट किया था, तो उसके बारे में मेंशन है, राइट। इसके अलावा guru nanak dev ji की जो यात्रा स्थान जो थी वो अलग-अलग कंट्रीज पे इन्होंने जाकर विजिट किया था। जैसे आज की डेट में अलग-अलग कंट्रीज की बात करें तो India, Pakistan, Iran, Iraq, China, specially Tibet वाला area, Bangladesh, Saudi Arabia, right, Sri Lanka, Afghanistan, इन इन प्लेसेस में इन्होंने जाकर विजिट किया था, राइट। और ये जो प-, प्रस्ताव हम लोग को देखने को मिल रहा है पंजाब पुलिस के द्वारा, तो ये जो प्रपोजल है ये चलने का अधिकार यानी कि राइट टू वॉक या पैदल चलने वालों के जो अधिकार हैं इनके प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाएगा। सरकार के जो कमिटमेंट्स हैं राइट टू वॉक को लेकर, तो इसको और भी हाईलाइट करेगा, स्ट्रॉन्ग करेगा ये पंजाब पुलिस के द्वारा दिया गया ये प्रपोजल। इसके अलावा, अ, जो भी, जिस भी कंट्री के अंदर अगर जो सरकार वहां की जो ध्यान देती है किनके ऊपर, pedestrians के ऊपर, पदयात्रियों के ऊपर, राइट, उनकी सेफ्टी के लिए कार्य करती है, तो ऐसी जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो डेवलप्ड कैटेगरी में आज आने लगती है, डेवलप्ड कैटेगरी में आ चुकी होती है कि जितने भी डेवलप्ड नेशंस आप देखेंगे तो वहां पे पर्टिकुलरली पदयात्रियों पर भी ध्यान दिया जाता है, उनकी सेफ्टी, उनकी सिक्योरिटी पर भी ध्यान दिया जाता है। और ये इस प्रकार की चीज अगर जब होगी, राइट, तब हमें देखने को मिलेगा कि एक मेजर कंट्रीब्यूशन होगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के लिए भी, राइट। तो ये वाला पॉइंट भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। इसके अलावा पंजाब की ही अगर हम बात करें तो हर साल ऑन एन एवरेज कम से कम एक हजार पदयात्री जो है, पैदल चलने वाले जो लोग हैं, उनकी मौत होती है पंजाब के अंदर। सिर्फ पंजाब के अंदर ही अगर अपन आंकड़ों की बात करें तो एक हजार लोगों की मौत होती है। और पंजाब पुलिस का ये कदम जो है वो उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करेगा, पदयात्रियों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए कदम है। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राइट। अब थोड़ा सा और डिटेल में हम लोग जाएंगे guru nanak जी के बारे में, थोड़ी सी इनकी इनसे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स जो है वो कवर करते हैं। तो guru nanak जी का जो टेन्योर था 1469 टू 1538 एडी का टेन्योर था। इनके बारे में अगर बात करें गाइस तो guru nanak जी का जन्म लाहौर के काफी नजदीक एक स्थान है तलवंडी नाम का, राइट, तो वहां पर एक गांव में हुआ था। एंड guru nanak जी की सबसे प्रसिद्ध शिक्षा जो है वो ये है कि भगवान एक है, there is only one God. तो ये इनकी सबसे फेमस टीचिंग्स हम लोग को देखने को मिलती है। और बिना किसी कर्मकांड या पुजारियों की मदद से हर व्यक्ति ईश्वर तक पहुंच सकता है, तो ये इनकी एक इंपॉर्टेंट टीचिंग है, राइट। और साथ ही साथ इनकी मोस्ट रेडिकल सोशल टीचिंग सर्वाधिक उग्र सुधारवादी सामाजिक शिक्षाओं में जाति व्यवस्था की निंदा की गई है। इन्होंने डिनाउंस किया है कास्ट सिस्टम को और सिखाया है कि हर व्यक्ति एक समान है, एवरीवन इज इक्वल, चाहे वो किसी भी जाति या लिंग का हो, वो सभी लोग एक समान है, राइट। क्योंकि देखो क्या हुआ था, वर्ण सिस्टम के बाद लेटर वैदिक पीरियड में हमें देखने को मिला था कि सोसाइटी के अंदर एक बहुत मेजर डिस्क्रिमिनेशन आ गया था, राइट। धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर लोग मंदिर नहीं जा सकते थे, पूजा नहीं कर सकते थे, सिर्फ कुछ ही लोग जो थे जिनको रिचुअल्स परफॉर्म करने की जो है वो परमिशन थी, बाकी लोग रिचुअल्स तक परफॉर्म नहीं करते थे। तो ऐसे करके सोसाइटी के अंदर एक मेजर डिवीजन आया और जब सोसाइटी में डिवीजन आया तब उस समय एक नया ऑर्डर जो है वो स्टैब्लिश हुआ और यही जो नया ऑर्डर है उनमें से एक हम लोग को सिखिज्म देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है थोड़ा। फिर ये तो नया ऑर्डर आया था, guru nanak जी ने चेंजेस जो है वो इंट्रोड्यूस किए थे, फिर यही चेंजेस जो है वो आगे चल के रिलीजन का शेप ले लिया, राइट। साथ ही साथ बात करें कि उन्होंने वाहे गुरु के रूप में ईश्वर की अवधारणा प्रस्तुत की, राइट। कंसेप्ट ऑफ गॉड इन्होंने इंट्रोड्यूस किया जो कि वाहे गुरु है। उनके अनुसार वाहे गुरु मतलब एक ऐसी एंटिटी जो कि शेपलेस है, इसका कोई भी मतलब आकार नहीं है, आकारहीन है, मतलब ईश्वर एक ऐसी इकाई है जो आकारहीन है, कलालीत है, राइट, टाइमलेस, ओमनीप्रेजेंट, इनविजिबल, सर्वव्यापी, अदृश्य है। सिख धर्म में ईश्वर को अकाल पुरख और निरंकार के नाम से भी जाना जाता है। तो ये वाली चीज भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सिखों के सबसे पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में guru nanak द्वारा रचित 974, 974 काव्य भजन शामिल किए गए हैं। तो ये पॉइंट्स है गाइस जिसको, जिसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस आप लोग के लिए एक सिंपल सा क्वेश्चन है गुरु ग्रंथ साहिब से रिलेटेड, इसका आंसर बकायदा आपको सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी में मिल जाएगा। मैं दो स्टेटमेंट बोलूंगा, आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, या दोनों ही करेक्ट है, या कोई भी करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो ऐसे चार ऑप्शन है आपके पास, A correct, B correct, A B correct या नन ऑफ the above, ठीक है। तो ऑप्शन ए ये है कि गुरु ग्रंथ साहिब में तुलसीदास जी की रचनाएं शामिल हैं। ऑप्शन बी, गुरु ग्रंथ साहिब में कबीर दास जी की रचनाएं शामिल हैं। तो आप बताएं इन दोनों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन यानी कि स्टेटमेंट में से कौन सा करेक्ट है, राइट, बताएं। दूसरा क्वेश्चन आपके लिए यह है कि गुरु ग्रंथ साहिब की स्टार्टिंग जो है वो किसके द्वारा की गई एंड गुरु ग्रंथ साहिब जी का फाइनल कंपाइलेशन किसके द्वारा किया गया। गुरु ग्रंथ साहिब का यानी कि टेक्स्ट, सेक्रेड टेक्स्ट बुक जो हम लोग को देखने को मिलती है, इसका फाइनल कंपाइलेशन किसने किया, और इसका आंसर भी आपको बाकायदा सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी में ही मिल जाएगा। तो नीचे कमेंट बॉक्स पर जो है वो लिखकर बताएं इन दोनों क्वेश्चन के आंसर।